फ्रेंज आज हम रन्बीर कपूर एंश्रदा कपूर की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म तू जूटी मैं मकार का फिल्म ट्रेलर का रिव्यू करने वाले हैं जो 8th मार्च को रिलीज होने वाली है सिनेमा घरों में इस फ Whats को डिरेकर की रेक्टर लवरंचन ने जिनोंने अलरड़ी इस वाल्ड बोर्ट में प्यार का पंच नामा और सोनू के ٹी-2 की स्वीटी जैसी फैबलिस्य फिल्मों को डिरेक्ट किया है फिल्म को प्रोड्यूस किया है खुद लवरंजन ने और अंकुर गर्ग ने ट्रेलर में हम देखते हैं कि रनवीर कपूर जो की रिलेशनशिफ के वर्ल्ड में एक एकसपर्ट है वो एक वेकेशन में मिलते हैं शर्दा कपूर से और टाइम पास करते करते रनवीर को प्यार हो जाता है उनसे बात इतनी आगे बढ़ जाती है कि शादी की बातें चलने लगती है उन दोनों की फैमिलीज के बीच तबी आता है ट्विस्ट हम देखते हैं कि अगर रनवीर इस प्यार के गेम में शेर थे तो शर्दा सवाशेर निकलती है पता चलता है कि शर्दा उससे प्यार नहीं करती है और रनवीर की फैमिली में ही रनवीर को निकामा दिखाकर उससे शादी तोड़ना चाहती है क्यों वो हम फिल्म में देखेंगे पर यहां से हम देखते हैं कि दोनों में लव और शुरू हो जाता है शन्दा के कैरेक्टर को देखके लव रंजन की सोनू की टीटू की सूटी की नुसरत बरूच के कैरेक्टर की याद जरूर आती है जो की बुरी बात नहीं है अब क्या करेंगे आशा करते हैं कि फिल्म में इससे भी अच्छे और फ़नी डालोग सुनने को मिलेंगे फिल्म में रनबीर और श्रदा फ्रेश लग रहे हैं इनके अलावा हैं डेंपल कपाडिया, अनुबाव सिंग बासी और आयशा राजा भी दिखेंगे और सुना है बोनी कपूर प्रडूसर भी अक्टिंग का डेब्यू करने वाले हैं इस फिल्म में ये फिल्म होली के दिन रिलीज होने वाली है और इस फिल्म के कलर्स भी होली के तियोहार के जैसे वाइबरेंट है दोस्तों ट्रेलर काफी कलर्फूल लग रहा है और हम इस फिल्म को देखने के लिए काफी एकसाइटेड है तो वेल फ्रेंट्स ये था तू जूटी मैं मकार का ट्रेलर रिव्यू आपके लिए कैसा लगा ये कॉमेंट्स में बताईए अगर लाइक सब्सक्राइब और नोडिफिकेशन बेल दबाईए तो गॉड बलेस यू और अगर नहीं दबाई तो प्लीज दबा दीजे और हमारे एफर्ट्स को सपोर्ट और इंकरेज कीजिए रिव्यू को रन्वीर कपूर और शदा कपूर के फैन दोस्तों के साथ जरू शेयर करना फिलाल के लिए मैं जेसन रवी विदा लेता हूँ थैंक्यू शुक्रिया और जैहिर